pcs current news programme में आपका स्वागत है। pcs current news में चर्चा का विषय है documentary फिल्म महोत्सव MIFF 2022। भारत का सबसे प्रमुख documentary फिल्म महोत्सव MIFF 2022 29 मई से शुरू होगा। सत्रहवां मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह यानी MIFF 2022 Film Division परिसर मुंबई में आयोजित किया जाएगा। इसमें 30 देशों से 808 फिल्म प्रविष्टियां मिली हैं। इनमें से 102 फिल्मों को प्रतियोगिता श्रेणी के तहत प्रदर्शित किया जाएगा। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में 35, राष्ट्रीय प्रतियोगिता में सड़सठ फिल्में शामिल हुई हैं। 18 फिल्में MIFF प्रिज्म कैटेगरी के तहत दिखाई जाएंगी। महोत्सव की सर्वश्रेष्ठ फिल्म को 10 लाख रुपए के नकद राशि के साथ गोल्डन शंख पुरस्कार मिलेगा। अन्य पुरस्कारों में चांदी के शंख, ट्रॉफी और प्रमाण पत्र के साथ 1 से 5 लाख तक के नगद पुरस्कार दिए जाते हैं। सर्वश्रेष्ठ छात्र फिल्म के लिए 1 लाख रुपए और ट्रॉफी तथा सर्वश्रेष्ठ नवोदित निर्देशक के लिए दादा साहेब फाल्के चित्रनगरी पुरस्कार भी प्रदान किया जाएगा। एक प्रतिष्ठित फिल्म निर्माता को वृत्तचित्र फिल्मों में उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए doctor V Shantaram life time achievement award प्रदान किया जाएगा, जिसमें 10 लाख रुपए का नगद पुरस्कार, गोल्डन शंख और एक प्रशस्ति पत्र भी दिया जाएगा। भारत और जापान द्वारा सह निर्मित पहली animation film Ramayan the legend of Prince Ram की भी MIFF में विशेष स्क्रीनिंग होगी। अब जान लेते हैं मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह यानी MIFF के बारे में। यह दुनिया के प्रतिष्ठित documentary फिल्म समारोहों में से एक है। यह documentary फिल्म निर्माताओं, फिल्म प्रेमियों, फिल्म समीक्षकों, प्रसारकों और ओटीटी प्लेटफॉर्मों और छात्रों को एक साथ लाता है, जो documentary क्षेत्र में समकालीन रुझानों पर बहस और चर्चा करते हैं।